हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD Job में। कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय से शिक्षक भर्ती का जो नया विज्ञापन जारी किया गया है, जिला बिजनौर से यह vacancy आई है। last date 28 मार्च 2024। कोई एग्जाम, कोई इंटरव्यू नहीं रहेगा, मेरिट के आधार पर सिलेक्शन होगा। वेतन यहाँ पर पूर्णकालिक जो शिक्षिका है उसे 22,000 सैलरी पर मंथ दी जाएगी। सभी राज्यों के कैंडिडेट बिल्कुल आवेदन कर सकेंगे। तो चलिए देख लेते हैं सारी डिटेल इंफॉर्मेशन नोटिफिकेशन में चेक करेंगे, अप्लाई कैसे करना रहेगा वो सारी चीज़ें आप लोगों को यहाँ पर मैं बताने वाली हूँ। सबसे पहले जो है मेन वेबसाइट पर जिला बिजनौर की तरफ से vacancy आई है कस्तूरबा गांधी बालिका आवासीय विद्यालय में। स्टार्टिंग date 13 मार्च 2024 है, बिल्कुल फ्रेश एडवर्टीजमेंट है और एंड date है 28 मार्च 2024। तो नोटिफिकेशन जो है थोड़ा सा क्लियर नहीं है, बट मैं आप लोगों को बताती जाऊंगी, सारी चीजें आप लोगों को समझ में आएगी। लास्ट में जो है एप्लीकेशन फॉर्म दिया हुआ है, ऑफलाइन मोड में ही जो है भेजना होता है, स्पीड पोस्ट या रजिस्टर पोस्ट आप लोगों को करना होगा, कोई फीस वगैरह आपकी यहाँ पर नहीं लगेगी। बाकी जो है हाईलाइट कर दिया है ताकि आप लोगों को क्लियरली दिखाई दे। जनपद बिजनौर के कस्तूरबा गांधी बालिका आवासीय विद्यालयों में नियत मानदेय एवं संविदा के आधार पर शिक्षक एवं शिक्षणेतर कर्मियों, teaching and non teaching staff की नियुक्ति के लिए इच्छुक योग्य महिला अभ्यर्थियों से आवेदन मांगे जा रहे हैं। तो साफ लिख दिया है कि रिक्त पदों पर पंजीकृत डाक या स्पीड पोस्ट द्वारा ही जो है आप अप्लाई करें। कार्यालय जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी बैराज रोड जनपद बिजनौर। अगर आप अप्लाई करना चाहेंगे 27 मार्च 2024 की साय शाम 5 बजे तक ही जो है आवेदन पत्र आप यहाँ पर भेज सकते हैं। तो ये बिजनौर जो है कहाँ है, तो ये उत्तर प्रदेश में है। अब देख लेते हैं, पद नाम है पूर्णकालिक शिक्षिका और अंशकालिक शिक्षिका, यानी फुल टाइम टीचर हैं और जो है कुछ समय के लिए टीचर रखे जाएंगे अंशकालिक शिक्षिका। उसके बाद जो है छुट्टी हो जाएगी तभी अपने घर जा सकते हैं। पूर्णकालिक शिक्षिका जो है इन्हें यहीं पर रहना होता है, स्कूल में ही इनके लिए आवास की सुविधा भी रहती है। तो अंग्रेजी की vacancy है, सैलरी 22,000 यहाँ पर दी जाएगी, जनरल कैटेगरी की सीट है। क्वालिफिकेशन इंग्लिश के लिए फुल टाइम टीचर के लिए स्नातक, साथ में बीएड और उच्च प्राथमिक स्तर का टेट क्वालिफाई होना चाहिए। राज्य का टेट हो सकता है, सी टेट हो सकता है। paper 2। अंशकालिक शिक्षिका कला, क्राफ्ट एवं संगीत के लिए सैलरी जो है कम रहेगी क्योंकि पूरे समय के लिए ये टीचर नहीं रखे जाएंगे।
Nine nine thousand eight hundred salary रहेगी यहाँ पर। संबंधित विषय में स्नातक होना चाहिए और बीएड होना चाहिए। और इसमें जो है एसटी कैटेगरी के लिए एक सीट है। फ़िज़िकल एजुकेशन टीचर की जो vacancy है, उसमें दो सीट है, एक जनरल कैटेगरी की है और एक ओबीसी की है। बीपीएड आपके पास होना चाहिए, सीपीएड या डीपीएड वाले बिल्कुल आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। उर्दू विषय की vacancy है तो इसमें सैलरी जो है तेरह हज़ार दो सौ है और यहाँ पर एक सीट ओबीसी कैटेगरी की है और एक बस एक ही सीट है। तो यहाँ पर ग्रेजुएशन उर्दू विषय से एलटी, बीटी या बीएड किया हो या फिर कोई डिग्री डिप्लोमा आपका इससे संबंधित है तो आप अप्लाई करें। मुख्य रसोईया, सहायक रसोईया, चपरासी, इसके लिए एट्थ पास कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी जो है वो आप देख सकते हैं फाइव थाउज़ेंड से अधिक सहायक रसोईया चपरासी की है, मुख्य रसोईया की छह हजार नौ सौ। रिक्तियों की संख्या घट एवं बढ़ सकती है। उसके बाद देखें, हाईलाइट कर दिया है जो मुख्य बातें हैं। शेष पदों पर चयन मेरिट एवं काउंसलिंग के आधार पर होगा, बाकी सहायक रसोईया, चपरासी, चौकीदार का चयन साक्षात्कार के आधार पर होगा। ये सभी महिलाएँ ही रहेंगी। आवेदन पत्र के साथ स्वयं का पता लिखे दो लिफाफे जिसमें प्रत्येक रुपए, प्रत्येक पर तीस रुपए का डाक टिकट लगा हो, संलग्न करना अनिवार्य है। न्यूनतम जो आयु है वो 25 वर्ष रहेगी और अधिकतम आयु 45 वर्ष रहेगी। उक्त पद पर चयन शैक्षिक सत्र 2024-25 के लिए होगा। अगर कार्य जो है काफी अच्छा रहता है, संतोषजनक पाया जाता है, तो अगले शैक्षिक सत्र के लिए इसे बढ़ाया भी जा सकता है और बढ़ाते भी हैं। काम अच्छा होता है तो बिल्कुल बढ़ाते भी हैं। सेवाएँ संतोषजनक न होने पर बिना किसी पूर्व नोटिस के संविदा किसी भी समय समाप्त की जा सकती है। तो ये जो है आवेदन पत्र का प्रारूप है, तो ये आप डाउनलोड कर लेंगे, फिल कर लेंगे। और सबसे ऊपर एड्रेस लिखा हुआ है, 27 मार्च 2024 शाम 5 बजे तक आपको पंजीकृत डाक या स्पीड पोस्ट के द्वारा कार्यालय जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी बैराज रोड जनपद बिजनौर उत्तर प्रदेश के लिए आप लोगों को भेज देना है। ठीक है, साधारण डाक या कोरियर या विलंब से प्राप्त आवेदन पत्र को स्वीकार नहीं किया जाएगा। तो ये जो है मेन वेबसाइट है जिला बिजनौर की। यहाँ पर थोड़ा सा नीचे आएँगे आप, आपको यहाँ नजर आएगा news में सबसे ऊपर ही, क्योंकि बिल्कुल फ्रेश एडवर्टीजमेंट है, कस्तूरबा गांधी बालिका आवासीय विद्यालय में संविदा के आधार पर चयन हेतु विज्ञप्ति एवं आवेदन पत्र का प्रारूप। तो इसे ही जो है आप लोग क्लिक करेंगे और ये इस तरीके से जो है आपके सामने पेज आएगा। तो यहाँ पर डाउनलोड का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करके क्लिक here to download और आवेदन का पत्र का प्रारूप आपको मिल जाएगा। उसे फिल करना है, अपने डॉक्यूमेंट की फोटोकॉपी के साथ, फोटो के साथ आपको भेज देना है दिए गए एड्रेस पर। Thank you.